नमस्कार दोस्तों, Civil Gyaan में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम लोग एम एस एक्सेल में steel reconcilation की शीट किस तरीके से बना सकते हैं, रिकॉर्ड किस तरीके से steel reconcilation का हम लोग बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक छोटे से बिल की मदद से आप लोगों को समझाना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक ही चैनल का बिल लिया है ताकि लोगों को कंफ्यूजन ना हो। ज़्यादा अगर मैं बिल्स ले लेता हूँ तो लोग जनरली कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं लिया है कोई बड़ा, यहाँ पे मैंने एक साइज नहीं लिया है, बस एक यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ एक ही चैनेज का, और एक ही चैनेज के steel की मदद से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार किस तरीके से ये steel reconcilation होता है। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन के जो ऑप्शन है वो आपके सामने विजिबल है, आपको सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है और बेल आइकन को दबा देना है ताकि जितने भी हमारे वीडियो अपलोड हो उसकी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए तुरंत। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक भी कीजिएगा इसको और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कीजिएगा। तो अब यहाँ पे मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से हम लोग एक steel reconcilation की शीट यहाँ पे तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम लोगों को कुछ डेटा चाहिए होता है यहाँ पे। तो सबसे पहला जो डेटा अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो हम लोगों को चाहिए होता है steel reconcilation में कि steel इश्यू कितना हुआ है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, मैंने यहाँ पे बना रखा है पहले से टाइम बचाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहला डेटा आप लोगों को चाहिए steel इश्यू कितना हुआ, एक ये हो गया। उसके बाद में बिल की क्वांटिटी कितनी हुई, और अगर हम लोग लेप बिल में नहीं दे रहे हैं तो लेप की क्वांटिटी कितनी हुई, ठीक है। और अगर चेयर एंड स्पेसर है तो चेयर एंड स्पेसर भी हम लोग इंडिकेट करेंगे, क्योंकि चेयर एंड स्पेसर भी हम लोग बिल में नहीं देते हैं, तो इसकी जो इन्फॉर्मेशन है हम लोगों को अलग से देनी पड़ेगी, ठीक है। और इन सब के अलावा कॉन्ट्रैक्टर ने वापस साइट से steel कितना रिटर्न किया उसकी इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो ये पांच चीजें होती है जो यहाँ पे आप लोगों को यूज करनी पड़ती है, और इससे आप लोग एक डिफरेंस निकाल सकते हैं कि यहाँ पे एक्चुअली डिफरेंस कितना आ रहा है। तो अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले steel इशू की। तो यहाँ पे जब हम लोग steel इशू करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास में एक पूरी स्टोर से आई हुई डिटेल रहती है, और उस स्टोर से आई हुई डिटेल के माध्यम से या उसके हिसाब से हम लोग एक पूरी शीट प्रिपेयर करते हैं। Excel Sheet हमारी एक खुद की प्रिपेयर करते हैं और उसका एक जो टोटल रहता है वो यहाँ पे शो किया जाता है। तो क्योंकि हमारे पास में एक ही चैनल का steel है तो यहाँ पे अभी एक ही चैनल के हिसाब से वो 20 टन या साढ़े बीस टन के आसपास यहाँ पे steel लेके गया है साइट पे वो, ठीक है। तो ये होगी steel की इंफॉर्मेशन। आप लोग एक Excel Sheet में इसको रख सकते हैं, और Excel Sheet में रखने के बाद में फिर आप लोग क्या करेंगे कि इसको यहाँ पे पूरा एंट्री कर देंगे। एंट्री कैसे करना है, आप लोग किसी दूसरी Excel sheet से भी आप लोग कॉपी कर सकते हैं डेटा। तो आपको क्या करना है, बस यहाँ पे प्लस साइन लगाना है और दूसरी वाली Excel sheet में जाना है। Excel sheet यहाँ पे नहीं हो सकती भाई, वो अलग से ही पूरा एक शीट होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे बना रखा है तो हो सकता है वो यहाँ पे नहीं हो, पूरा अलग से ही हो, और हो सकता है कि पूरा हमारा जो बिल है उसके साथ में हो, कुछ भी हो सकता है। अपने अपने हिसाब से एक बिलिंग इंजीनियर अपना अपना रिकॉर्ड रखता है। तो आप लोग यहाँ पे प्लस लगाएंगे और दूसरी वाली शीट में जाएंगे और वहां पे जो सेल, जो हमारा टोटल का सेल है उसको सिलेक्ट करेंगे और एंटर करेंगे, तो यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे आपकी शो हो जाएगी, ठीक है। उसी तरीके से आप लोग बिल की क्वांटिटी निकाल सकते हैं। अब ये तो होगी steel इश्यू की डिटेल। अब यहाँ पे फिर उसके बाद में आती है बिल क्वांटिटी की डिटेल। तो बिल क्वांटिटी की डिटेल आप लोगों को किस तरीके से निकालनी है, तो ये आप लोगों को निकालनी नहीं है, आप लोगों को बस जो हम लोगों ने BBS में steel दिया हुआ है और वही steel हम लोगों ने जो बिल में दिया है कॉन्ट्रैक्टर को, उसी को आप लोगों को उठाना है और डाल देना है यहाँ पे। तो जो भी आप लोगों की बिल की क्वांटिटी होगी, तो जैसे कि हमारी अभी बिल की क्वांटिटी यहाँ पे निकल के आती है ये वाली, ठीक है। तो ये अभी इसको भूल जाइए, ये मैं आपको बताऊंगा कि अभी क्या है। मैंने यहाँ पे सारे यहाँ पे शो किए हुए हैं। यहाँ पे कुछ कॉलम्स आपको हाइड करने पड़ते हैं जब आप लोग बिल कॉन्ट्रैक्टर को शो करते हो। तो ये अभी यहाँ पे जो अकॉर्डिंग टू BBS क्वांटिटी है उन्नीस पाँच सौ अड़तालीस, ये यहाँ पे दी हुई है, तो आप लोग देख लीजिए। तो यही मैंने यहाँ पे शो की हुई है। तो ये देखिए बीस पाँच सौ सॉरी उन्नीस पाँच सौ अड़तालीस यहाँ पे इतना जो है steel यहाँ पे क्वांटिटी जो है बिल में चला गया। उसके अलावा अब आती है बारी लेप की, तो भाई लेप का steel भी शो करना रहता है। तो जब तक आप लोग, क्योंकि देखिए जब हम लोग कॉन्ट्रैक्टर को जो है क्वांटिटी मेजरमेंट या उसको देते हैं, जो भी हम लोग मेजरमेंट देते हैं steel का, वो हम लोग बिना लेप के देते हैं। तो लेप तो एक्चुअली लगा होता है साइड पे, तो लेप अगर लगा हुआ है तो उस लेप की क्वांटिटी भी तो हम लोग को देखनी पड़ेगी ना कि भाई लेप कितना लगा है, मतलब steel ये तो एक तरीके से कंज्यूम ही हुआ ना, ठीक है। तो ये हम लोगों को लेप का एक डिफरेंस निकालना पड़ता है, तो वो कैसे निकलेगा, तो मैंने यहाँ पे आपको निकाल के दिखा रखा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक तो टोटल लेंथ कितनी निकली हुई है, ये एक बार हम लोगों ने बना रखा है, और टोटल लेंथ इंक्लूडिंग लेप कितनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए ये तो कटिंग लेंथ जो है इसकी 11 मीटर एक सौ छब्बीस एम एम ही है, तो इसकी जो है टोटल लेंथ है वो इसके बराबर ही निकलेगी। अब यहाँ पे जो मैंने फॉर्मूला लगा रखा है उसको आप लोग इसको समझने की जरूरत नहीं है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। मैं अगर आप लोगों को समझाने की कोशिश भी करूंगा तो आप लोगों को ये समझ में नहीं आएगा, इसलिए इसको समझिए मत। मैं आपको Excel Sheet फ्री में प्रोवाइड कर देता हूँ, आप लोग उसको देखिए और फिर उसमें अगर आप लोग एक्सेल के जानकार है तो फिर आप लोग समझ जाएंगे कि एक्चुअली मैंने किया क्या हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से जो भी मैंने किया हुआ है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक लॉजिकल टेस्ट किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे इफ लगा रखा है, फिर एक लॉजिकल टेस्ट किया हुआ है, ठीक है। फॉर अगर ट्रू वैल्यू, अगर इफ ट्रू हुई तो वैल्यू क्या आएगी, तो वो यहाँ पे फिर वहाँ यहाँ पे शो करेगी। तो यह वापस अगर वैल्यू अगर ट्रू हुई तो ये वाला एग्जीक्यूट हो जाएगा, ये वाला, और अगर फॉल्स हुई तो फिर वो यहाँ पे जाएगा और यहाँ पे वो फिर वापस से कैलकुलेशन करेगा। फिर ये भी वैल्यू अगर ट्रू हुई तो फिर वो यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगा, नहीं तो वो फिर वापस से अगले वाले में चला जाएगा। कुछ इस तरीके से ये फॉर्मूला बना हुआ है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। इजी है, कुछ भी नहीं है इसमें बनाने में। अगर आप लोग समझेंगे, आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, जैसे जैसे आप लोग प्रैक्टिस करेंगे या फिर गूगल पे सर्च कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए कि ये इफ फंक्शन जो है वो किस तरीके से यूज करता है, तो होता है, मतलब ये किस तरीके से यूज होता है वो आप लोग समझ जाएंगे धीरे धीरे। टाइम जरूर लगेगा लेकिन आप लोग समझ जाएंगे। अभी हमारे पास में टाइम नहीं है, लेकिन इसलिए मैं आपको एक ये जो Excel Sheet है वो फ्री में प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये दोनों लेंथ जो है एक एक तरीके आ रही है। अब जैसे कि आप लोग यहाँ पे 16 मीटर का steel देखेंगे तो यहाँ पे टोटल लेंथ अलग आ रही है और टोटल लेंथ इंक्लूडिंग लेप जो है अलग आ रही है। तो टोटल वेट विदाउट लेप और total lap, total weight including lap, यहाँ पे दोनों की डिटेल हम लोगों ने निकाली और इन सब का सम अप अगर हम लोगों ने किया तो इसका तो इतना आया विथ जो हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्टर को दिया उतना, और ये जो है विथ लेप जो है इतना आया। तो इन लोग इन दोनों का डिफरेंस हम लोगों को निकालना है अब, और इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो इतना आएगा 164। अब यहाँ पे आप लोग इस कॉलम को हाइड कर सकते हैं क्योंकि इस कॉलम की जरूरत नहीं है, तो इस कॉलम को हाइड ही रहने दीजिए, क्योंकि आप लोग जब यहाँ से एक बार डेटा उठा लेंगे तो वो यहीं पे रहेगा, वो कहीं नहीं जाएगा, वो यहीं पे रहेगा। फिर आप लोग यहाँ से उठा के और जो हमारी रिकंसिलेशन वाली शीट है उसमें आप लोग ले सकते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से होगा। तो जैसे कि अभी मैं यहाँ पे इसको हाइड कर देता हूँ, एक ये वाला कॉलम और एक ये वाला यहाँ पे कॉलम में इसको हाइड कर देता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर के सामने जो हम लोग प्रिंट निकालेंगे तो कुछ इस तरीके से पूरी डिटेल आएगी, जो उसको पता है कि हाँ कुछ इस तरीके से डिटेल हमारे सामने रहनी चाहिए, ठीक है। अब अब यहाँ पे ये 164 हम लोगों को यहाँ पे शो करना है, तो क्या करना है, सीधी सी बात है, इसको प्लस किया यहाँ पे लगाइए। हम लोगों को यहाँ पे सेल जोड़ना है, कौन सी सेल जोड़ना है, हम लोगों को ये सेल यहाँ पे जोड़ना है। तो ये मैंने किया, तो ये, ये डेटा देखिए कहाँ से उठ के आया है कि steel की शीट से पी सिक्सटी टू का जो सेल है उससे ये डेटा उठ के आया यहाँ पे, तो ये 164 का डेटा यहाँ पे उठ के आ गया, ठीक है, खत्म, ये चीज खत्म। अब बारी आती है चेयर्स एंड स्पेसर्स की। तो चेयर एंड स्पेसर्स हम लोग ये भी जानकारी site engineer से ले सकते हैं। site engineer जो भी जो हमको डिटेल देगा कि भाई इतनी चेयर लगी, इतनी कटिंग लेंथ की इतनी चेयर्स लगी है और इतने स्पेसर्स लगे हैं फलानी कटिंग लेंथ के, तो हम लोग पूरा हम लोगों के पास में एक शीट रहेगा और उससे वापस हम लोग फिर सम टोटल यहाँ पे उसको कॉपी कर लेंगे। तो ये फिर हमारा एक यहाँ पे भी सम टोटल हो जाएगा। तो ये पूरी आपकी एक ऑटोमेटिक शीट हो जाएगी, टोटल मिला के, कुल मिला के एक ऑटोमेटिक शीट हो जाएगी, क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों ने पहले डाल रखी है, ठीक है, कि चेयर्स कितने आए, स्पेसर्स कितने आए, मतलब कितने यूज किए कॉन्ट्रैक्टर ने, उन सब की डिटेल, मतलब सारी डिटेल आप लोगों को मिल जाएगी। और आप लोगों को बस करना क्या है, कि यहाँ पे बस शो ऑफ करना है उसको, दूसरी जो हमारी Excel Sheet है उसके उससे लिंक करना है और आपका एक steel का डिफरेंस यहाँ पे निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो ये तो हो गई चेयर एंड स्पेसर की बारी। अब बारी आती है steel कितना रिटर्न हुआ है उसकी। तो यहाँ पे जो steel रिटर्न हुआ है वो यहाँ पे मैंने साढ़े चार सौ के जी यहाँ पे शो कर रखा है। वो कोई भी steel हो सकता है, मान लीजिए कोई एक्स्ट्रा steel लेके गया हो कॉन्ट्रैक्टर, मान लीजिए आधा टन steel वो लेके गया हो साइट पे, उसको कोई ज़रूरत पड़ती हो कि जैसे कि मान लीजिए आप लोग की जब आप लोग steel खड़ा करते हैं तो जो क्रॉस सपोर्ट होते हैं, जो हम लोग कैंची बोलते हैं जिसको, वो लगाने की जरूरत होती है। वो कोई मान लीजिए 20 एम एम का steel अगर 16 एम एम का वो हाईएस्ट steel यूज कर रहा है तो 20 एम एम का steel वहां पे यूज किया कॉन्ट्रैक्टर ने। उसके अलावा सपोर्ट के लिए जब हम लोग लिफ्ट करते हैं तो उसके सपोर्ट के लिए हम लोग steel लगाते हैं। उसके अलावा और भी कोई ऐसा, ऐसा steel हो सकता है जो हम लोग अलाउ कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्टर के लिए लगाने के लिए। ठीक है, तो कुछ ऐसा, ऐसा steel होता है जो रिटर्न किया जा सकता है या जिसकी डिटेल हम लोग दे सकते हैं। मान लीजिए अभी तो ये चेयर एंड स्पेसर है, इसके अलावा हम लोग और क्या ले सकते हैं, चेयर एंड स्पेसर के अलावा अदर steel भी ले सकते हैं जिसमें हम लोग जो सपोर्ट का steel जो राफ्ट के अंदर जाता है और एक बार एम्बेडेड हो जाता है तो वो तो निकलता है नहीं, तो जब लंबा steel लगाते हैं तो उसको ऊपर से काट के और फिर हम लोग स्क्रैप जमा करते हैं। तो उस वाली steel की भी आप लोग डिटेल दे सकते हैं क्योंकि वो एक अलाउ है, वो आप लोगों को यूज करना ही करना है, उसमें आप लोग कुछ नहीं कर सकते, तो ये आप लोग कॉन्ट्रैक्टर से डिडक्ट नहीं कर सकते, तो उसका भी डिटेल site engineer से जो है मांगा जा सकता है। तो अब steel रिटर्न में आपको बता ही दिया कि अगर जो कॉन्ट्रैक्टर जो है कोई steel रिटर्न करता है तो उसका डिटेल वापस से लिया जाता है, वो एक स्क्रैप में काउंट होता है। हम लोगों को टोटल मिला के और एक डिफरेंस निकालना है कि एक्चुअल डिफरेंस कितना आ रहा है। अब इन सब के अलावा हो भी सकता है कि कॉन्ट्रैक्टर ने कोई ऐसा steel लगाया हो जो हम लोग उसको अलाउ नहीं कर रहे हो। मान लीजिए कहीं पे उसने वेल्डिंग कर दी, किसी अपने एक फायदे के लिए उसने वेल्डिंग कर दी, तो वो सारा steel हम लोग उसको अलाउ नहीं करते और वो कॉन्क्रीट में फंसा हुआ रह जाता है, तो फिर हम लोग वो रिटर्न नहीं लेते हैं steel. तो ऐसा कुछ रहता है, तो उसका एक डिफरेंस जब हम इन सब का एक डिफरेंस निकालेंगे तो वो यहाँ पे zero point zero seven four metric ton करके यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है। आप लोग देख लीजिए, मैंने यहाँ पे एक फॉर्मूला लगा रखा है, जैसे B two, B three, B four, B five, B six, यहाँ पे ऐसा करके मैंने फॉर्मूला लगा रखा है। तो यहाँ पे 74 केजी का डिफरेंस आ रहा है इन सब का मिला के। ठीक है, तो ये मैंने क्या कर रखा है, बी टू में से ये सारी चीजें माइनस कर रखी है, क्योंकि ये इसमें से माइनस करेंगे तभी तो डिफरेंस निकलेगा ना, क्योंकि ये तो हो गया इशू और ये हो गया कंज्यूम्ड steel, ठीक है, या फिर रिटर्न steel जो भी हो गया। ठीक है, ये रिटर्न steel आप लोग यहाँ पे भी काउंट कर सकते हैं, steel इशू में आप लोग इसमें से सीधे माइनस कर लेंगे इसको तो भी शो हो जाएगा, और अलग से भी माइनस करेंगे तो भी शो हो ही रहा है। तो यहाँ पे इतना डिफरेंस निकल के आया। तो अब हम लोगों को पता चल गया कि इतना डिफरेंस हम लोगों को कॉन्ट्रैक्टर से काटना है। तो हम लोग देख सकते हैं कि steel टू बी डिडक्टेड यहाँ पे लिख सकते हैं कि steel टू बी डिडक्टेड, और यही हम लोग ये चीज यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं मतलब ये जो वैल्यू है यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं, और तो एक यहाँ पे ये वाला डिफरेंस भी यहाँ पे जुड़ जाएगा और फिर ये पूरा जीरो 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 हो जाएगा। तो ये एक्चुअली हम लोगों को डिडक्ट करना है कॉन्ट्रैक्टर से। देखिए यहाँ पे चार हजार पाँच सौ पैंतालीस रुपए बनता है, अगर आप लोग इसको देखें, एक मिनट, यहाँ पे चार हजार पाँच सौ पैंतालीस नहीं, आप लोग इसको देख सकते हैं। यहाँ पे मैं इस सेल को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे इस वाली सेल को, तो तीन हजार तीन सौ इकतालीस रुपए यहाँ पे बनते हैं कॉन्ट्रैक्टर से डिडक्ट करने के लिए। तो जब आप लोग कॉन्ट्रैक्टर से ये अमाउंट डिडक्ट कर लेंगे तो फिर एक आपका जीरो जीरो यहाँ पे आप लोग डिफरेंस शो ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि आपका अकाउंट्स भी यहाँ पे मैनेज हो जाता है कि आप लोगों का एक भाई steel का डेटा और जो आप लोगों ने इशू किया और कंज्यूम किया उसका डेटा आप लोग मैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका अकाउंट्स भी मेंटेन हो जाएगा और दोनों चीजें आप लोगों की मेंटेन हो जाएगी। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से ये डिफरेंस जो है निकल के आता है पूरा, और ये कुछ इस तरीके से पूरी चीज होती है रिकंसिलेशन की। आप लोग फिर ये वाला जो रहेगा steel आप लोग कॉन्ट्रैक्टर से डिडक्ट कर सकते हैं। हो भी सकता है यहाँ पे 10 केजी का डिफरेंस आ रहा हो, तो 10 केजी का डिफरेंस जो है नॉर्मल है भाई, आप लोग उसको वेस्टेज में काउंट कर सकते हैं, वो कहीं पे भी हो सकता है वेस्टेज, छोटा मोटा वेस्टेज हो जाता है। तो 10 केजी आप लोग कॉन्ट्रैक्टर से डिडक्ट नहीं कर सकते। 10 केजी एक छोटा सा अमाउंट है, 10 केजी या 20 केजी ये तो भी छोटा सा अमाउंट है, बड़े बिल में ये छोटा सा अमाउंट होता है, तो इसको डिडक्ट करना आ, नहीं पड़ता है। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी steel reconcilation के बारे में जो मैंने आपको बताई। बहुत ही इजी था, इसको बताना बहुत ही इजी है। आप लोग इसको एक पूरी ऑटोमेटिक शीट बना सकते हैं, बस आपको अलग-अलग यहाँ पे इस, जो Excel Sheet रहती है उससे यहाँ पे डेटा अटैच करना है। जब आप लोग सारा डेटा यहाँ पे अटैच कर देंगे तो ये पूरी एक ऑटोमेटिक शीट हो जाएगी और आपका डिफरेंस निकल के पहले से रेडी रहेगा यहाँ पे, और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं रहेगी। लेकिन टाइम टू टाइम यहाँ पे आप लोग चेक कर लीजिए, कर लिया कीजिए कि ये डेटा जो हमारी, जो इनके रिकॉर्ड की जो Excel शीट्स हैं उनसे मैच हो रहा है या नहीं, ये आपको रेगुलरली चेक करते रहना चाहिए। महीने महीने में एक बार आप लोग चेक कर लेंगे तो भी इसमें यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो समझ में आया हो तो लाइक जरूर कीजिए इस वीडियो को और शेयर करना मत भूलिए अपने दोस्तों के साथ में। और इस चैनल पे अगर आप लोग नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि हमारे वीडियोस आपको रेगुलरली मिलते रहें और आप लोगों को पता चल जाए कि हमारा वीडियो अपलोड हो चुका है, इसलिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।